एक्जाम्बल नंबर 51 को देखो बच्चो एक्जाम्बल नंबर 51 थोड़ा सा लेंदी है क्योंकि दो पार्ट है इसकंदर और NCID के अंदर ये कोशन दिया हुआ है आपसे इस कोशन में कहा रहा है कि the flow rate of water from a tap of diameter 1.25 cm is 0.48 liter per minute एक tap है आप जानते है tap मतलब tanky है एक तरहा की ये tanky है ये tap है दिवार में लेगी हुई है तो यहां से पानी निकल रहा है इसका diameter आपको दिया हुआ है कितना है 1.25 cm और इसमें से जो पानी निकल रहा है 0.48 liter निकल रहा है एक minute में तो मतलब कहीं न कहीं ये आपको rate of flow दे रहा है water का the coefficient of viscosity is given है आपको 10 की पावर मानेस 3 पास्कल सेकेंड तो आपसे कह रहा है कि आप ये बताओ कि flow किस तरहा का हो रहा होगा इस tap से water का तो आपको पता है flow निकालना है तो flow निकालने के निए आपको Reynolds number चाहिए Reynolds number ही बताएंगे कि flow किस तरहा का laminar है ये फिर unstable है ये फिर turbulent है और आपको तीनों के लिए पता होना चाहिए laminar flow के लिए Reynolds number की value जो होती है वो 2000 से below होती है मतलब नीचे और अगर बात करूं अनिस्टेबल की तो भाई अनिस्टेबल के लिए 2000 से 3000 के बीच में Reynolds number की value होनी चाहिए और टर्बूलेंट के लिए है तर्बूलेंट के लिए है जो Reynolds number है उसकी value 3000 से अबव होनी चाहिए तो आपको Reynolds number find out कर लेना है उसके अधार पर बता दोगे कि flow किस तरहां का लैमिनार है तर्बूलेंट है अनिस्टेबल है रिनोर्ट्स नमबर की value निकल कर आएगी तो value के अब साप range के range को देख लेना वह किसमे लाई कर रहा है आप बता देंगे कि flow इस तरहां का तो चलो उसको निकालने के निया आपको क्या करना पड़ेगा रिनोर्ट्स नमबर का जो formula होता है वो होता है रो वी डी अपोन इटा रो क्या है density of the water जो कि आपको यहाँ पर given होगे नहीं भी given है तो आपको पता है कि 1000 होती है water की बात चल रही है तो density water की 1000 है अच्छा बात आती है speed की तो क्या आपको speed पता है speed नहीं पता है यहाँ पर speed नहीं दे रही है लेकिन आपको rate of flow of water ज़रूर दे रखा तो आपको पता है since we know that rate of flow जो होता है जिसको आप q बोलते है q is equal to होता है area into velocity तो यहाँ सा आप velocity निकाल velocity की जगा रग देंगे और आपको क्या क्या given है आपको इत भी given है diameter की भी given तो आपको यह रग देना अच्छा इसमें area लिकुघ होगे तो area किस طरह से लिकूरे लिखोगे तो ये 4 उबर चला जाएगा 4Q upon pi d square यह हो गया diameter की term में area ठीक है तो पूरे की value यहाँ को put करतो तो Reynolds number का एक formula बन जाएगा rho V की value कितनी है 4Q ठीक है upon eta ऐसे रहेगा pi d square यह आप ऐसे लग दोगे तो V की value आचुग है 4Q upon pi d square तो V की value मैंने 4Q upon pi d square रग दी और d यहाँ चल रहा था तो एक तरह सा rho V d की value आगई और नीचे eta था बस कतम इसको solve कर लो 1D से 1D कर जाएगा तो Reynolds number का एक formula बन गया नया 4 rho Q upon pi eta d इस formula यह value put कर देंगे और आप put करने के बाद simply calculate करके यह बता सकते हैं कि flow किस तरही के का देखो कैसे पहले वाले case में पहले वाले case में आपसे कह रहाए खाद the flow rate of the water from a tab of diameter diameter आपको given a 1.25 cm तो इसको meter में भी convert करना तो Reynolds number के लिए लगे Reynolds number के लिए 4 ऐसी रहेंगे density जो होती है वो 1000 kg पर meter cube होता है Q क्या है rate of flow यह दे रहेंगे आपको 0.48 liter liter को meter में convert करने के लिए 10 की power minus 3 सा multiply करते हैं एक चीज यह याद रखना liter में नहीं रखनी है आपको meter cube में रखनी है तो 10 की power minus 3 सा multiply करेंगे तो meter cube में आ जाएगा अच्छा है यहाँ पर minute दे रखा पर minute दे रखा तो minute को second में convert करने के लिए 60 से divide कर देंगे ठीक है यह आपको पता है एक minute में 60 second होते है और यह upon में भी है इस से पता लग रहा है कि upon में तो upon में 60 सा multiply कर दो अभी आ जाएगा ने रख दिया point 48 into 10 की power minus 3 divided by 60 तो आपने ऊपर के तीनों की value रख दी pi की value रखेंगे 3.14 होता है multiply में eta की value आपको दे रखे 10 की power minus 3 तो 10 की power minus 3 रखेंगे तो आपने यह तो ऐसे रहने दिया 4, rho की भी रख दी, q की भी रख दी, pi की भी और यहाँ पर eta की value भी put कर दी, अब आता है d का number, d क्या है diameter, by the way आपको diameter centimeter में दे रखा तो इसको आप हाथ हो हाथ 1.25 centimeter को meter में convert करने है 10 की power minus 2 सा multiply कर दो value जो है meter में आ गई, ठीक है solve करते है अब इसको solve करेंगे तो कैसे solve करना है वह इसको, दो 10 की power minus 3 10 की power minus 3 यह खतम हो गया इस 1 0 से यह वाला भी 1 0 खतम हो जाएगा point के बाद 2 number है point के बाद 2 number है, तो 2 और 2 4 तो यहाँ पर 10 की power 4 सा multiply कर दो, अब देखो कितना होगा तो value कितनी आ जाएगी अच्छा, और देखो कुछ कट रहा है क्या 2 सागाट होगे, यह कट रहा है 2 दूनी 4, 2 सागाट होगे 2 इकम 2, 25 10 और 27 14, 157 हो गया ठीक है, और कुछ कट रहा है क्या अच्छा, point हटा देंगे तो नीचे 10 की power 2 सा multiply हो जाएगी तो कहीं नगे 10 की power 2, 10 की power minus 2 को खतम कर देगा, तो value जो बच रहा है उसको मैं लिख देता हूँ, Reynolds number is equal to यह आपके पास 2 है यह आपके पास 100 है ठीक है, तो 2 ऐसी रहने तो 100 का मतलब है 10 की power 2, 10 की power 4 यह है 10 की power 6 हो गई ठीक है, तो यह भी हो गया, यह दोनों भी यह एजस्ट हो गए, 48 यह ऐसी रहेगा अब divide में देखो, क्या बचा हुआ है 157 बचा हुआ है 157 के बाद में यहापर 6 बचा हुआ है 6 के बाद में 125 बचा हुआ है और कुछ नहीं बचा बस यह बचा हुआ है अब स्वालब करना आपके नहीं थोड़ा आसान होगा 6 से काट होगे 6 सत्य बचाले, 48 बार कर जाएगा ठीक है, और कुछ काट लो यह आपके पास 10 की पावर 6 है तो इसको मैं एक बार ऐसे लिख दूँ 10 की पावर 6 को मैं एक काम कर लेता हूँ 1000 लिख देता हूँ और 10 की पावर 3 को मैं अलग लिख देता हूँ यहां से 125 इंटू 157 यह ऐसे रहन देता हूँ देखो मैं अगर 125 से काटना चाहूँगा तो कितनी बार कर जाएगा 125 का 125 की 8 से मल्टिपलाई करो तो यह हो जाएंगे 825 अठे 200 तो यह हो जाएंगे 1000 तो 125 से काटना तो यह आठ बार चला जाएगा पूरा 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 और 68 68 68 तो उपर बचेगा 128 और नीचे बचेगा 157 और यहां 10 की पावर 3 बच रहा है पूरी प्रॉपर वे मैं कैलकुलेशन करके दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ आपको ताकि आप लोगों को समझ आ जाए ठीक अभी अब मैं इसको लिख देता हूँ पूरा 128 है यह 128 और यह 157 है तो 128 का आगए 30 और है तो 128 की 30 और यहाँ पर लगाती है डिवाइड कर रहा हूँ मैं किस से 157 है अब इसको डिवाइड कर लो 128 000 को 157 है पस थोड़ इसी कैलकुलेशन यहां कर लेता हूँ क्योंकि डिवाइड तो मैं कर दूंगा लेकिन मैं चारह हूँ कहीं नहीं वो टाइम सेव हो जाए आठ सो पंद्रह दे समलव 128 यह इद रिनॉल्स नमबर का वैलू ठीक अभई हूप्षो किलेर है रिनॉल्स नमबर का वैलू यह आ चुका है रिनॉल्स नमबर का वैल्यू इससे ही आ गए तो आप मुझे एक बात बताओ यहां पर यहर आप यह कह सकते हैं वो 1000 से चोटा है 1000 न दिखा रहे तो आप 2000 दिखा दो क्योंकि आपने 2000 से कम के लिए पढ़ लगा 2000 से चोटा है जब 2000 से चोटा है तो फिलो किस तरह का होगा? लैमिनार फिलो होगा तो आप कह देंगे यहापर फिलो ओफ वाटर शुड़ भी शुड़ भी लैमिनार फिलो कैसा होगा? लैमिनार होगा तो पहला केस आपने पढ़ लिया पहले केस के अगोर्डिंग फिलो कैसा होगा? लैमिनार होगा जिस तरह से आपने पहले केस में बहुत easy way में समझा हुआ है वैसे ही आप second वाली केस में देखेंगे बस second वाली केस में इतना किया गया है जो rate of flow है उसको बढ़ाया गया है कितना कर दिया? तीन लीटर कर दिया पर मिनट के हिसाब से तो आप देखेंगे second वाली केस में क्या करना है आपको second वाली केस यहाँ को लिखेंगे आप कहेंगे Q जो कर दिया है वो 3 लीटर पर मिनट कर दिया आप एक काम करने इसको ही solve कर रहा है 3 लीटर, लीटर को में convert करने है 10 की पावर माइनस 3 से multiply कर दोगा तो मेटर क्यूब हो जाएगा यह और पर मिनट, मिनट को 60 से डिवाइड कर दोगा तो second हो जाएगा तो मेटर क्यूब पर second ठीक है, तीन से काट होगे तो यह हो जाएगा 1 upon 20 इंटो 10 की पावर माइनस के 3 यह हो जाएगा मेटर क्यूब पर second, तो आपके पास Q की value आ चुकी है, 1 upon 20 इंटो 10 की पावर माइनस 3 अब आप जानेंगे कि हमारे पास formula क्या था, Reynolds number का तो Reynolds number is equal to the 4 रो Q upon आपके पास यह था इंटो D, देखो, 4Q D, देखो, 4 रो Q 4 रो Q upon इटा, इटा इंटो D और साथ में पाई भी पाई इटा D, यह formula हमें याद नहीं यह formula हमने बनाया था ठीक है, तो यहाँ आप एक काम करने है, values put करना शुरू करने है, Reynolds number is equal to 4 तो ऐसी रहेगा, density water की कितनी होती है, 1000 होती है अच्छा, Q आपके पास कितना आया 1 upon 20 इंटो 10 की power minus के 3, यह आ गया ठीक है भई अब इसमें πाई की value कितनी है, 3.14 यह ऐसी रहेगा, अच्छा, यहाँ पर अभी भी आपको जो coefficient of viscosity है, वो 10 की power minus के 3, यह दिया हुआ ही है ठीक है, और diameter कितना है diameter, अब देखो diameter 3 liter per minute यह वैसे ही चल ला है, सब कुछ वैसे ही है diameter आपके पास वो ही, इसका just double कर दोगे, यह आपके पास diameter दे रखा, sorry diameter दे रखा centimeter में तो इसको meter में convert कर लोगे 1.25 को फिर से, 1.25 into 10 की power minus 2 सा multiply करकर लो जी, यह convert हो गया अब जो cut रहा है, उसको card दो, जो बच रहा है, उसको छोड़ दो, इससे यह कर जाएगा, एक 0 से एक 0 खतम हो जाएगा, point के बाद 2 digit है, हटा देंगे, point के बाद 2 digit है, हटा देंगे, 10 की power 4 सा उपर multiply हो जाएगा, क्योंकि 2 0 इसके, 2 0 इसके, 4 0 उपर आ गए ठीक है, अब calculation easy, 2 सा card होगे, 4 को 2 दुनी, 4 दो बार कर जाएगा, ठीक है भई, अब यह आपके पास देखो, यह क्या है, यह है 100 और यह है 10 की power 4, अभी ऐसे लिखते हो, 2 into 100, into 10 की power 4, और नीशे दो को value कितनी है, 3 1 4 यह हो गए, यह भी कट गए है, यह है 125, और 10 की power minus 2 उपर जागे, 10 की power 2, ठीक है भई, पास सा काटते हैं यह फिर वो ही काम कर लेते हैं, कि यह एक काम कर लो, यह 3 पावर 3 कर दो, एक 0 यहाँ को ले लो, और यह 8 बार पूरा पूरा चला जाएगा दो सा काटेंगे, तो यह 157 बार चला जाएगा, तो उपर 8 है, 3 0 यह है, 2 0 यह है, तो 5 हो गए, तो 1, 2, 3, 4, 5 0 आपने यह लगा दिये और 157 आपने यहाँ, बस इसको फिर से डिवाइड कर लेते हैं, चल्द इसे डिवाइड करकर दिखाएता हूं वैल्यू कितनी आ रही है, यह है 80,000 8 लाग है, बढ़ी 5 0, तो इसको डिवाइड करना 157 से है, तो 5,095 वैल्यू आ रही है 5,095 दशंबल 5,095 अब देखो, यह जो रिनोल्स नमबर आया, यह तो 3,000 से बहुत ज़ाद आया, तो आप यह ऐसे कहेंगे, कि रिनोल्स नमबर जो है वो 3,000 से बहुत ज़ाद है तो फिलो किस तरह का होगा जल्ले सबता है, तर्बूलेंट हो जाएगा तो आप लिख देंगे, the flow the flow of water will be turbulent flow कैसा हो जाएगा, तर्बूलेंट हो जाएगा क्योंकि आपने पढ़ लगा कि रिनोल्स नमबर 3,000 से ज़ाद हो, तो तर्बूलेंट और अगर 3,000 और 2,000 के बीच में हो, तो unstable और 2,000 से कम हो, तो laminar, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं question के अंदर यही पूछा गया था उम्मीद करता हूँ, समझ में आ गया होगा, doubt है तो comment कर सकते हैं, वरना जितना हो सकते हैं चैनल को subscribe करें और videos को share करें, thank you